गोड मॉनिंग infused this यह मेरा सेकेंड व्लोग है और मेरा मेरा बनाणने का यह है जो माइक होता है यह माइक ४ इसको कैसे लगाया जाता है। इसका पेसिक फ़र्फचिन क्या है। यह माइक इस टाइब का क्यूं होता है यह वीयूवर्स पर पहुचा सकूँ तो मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर यह व्लॉग आपको अच्छा लगे, इन्फर्मेटिव लगे, तो प्लीज इसको लाइक करें, शेर करें, सब्सक्राइब करें, ताकि इन्फर्मेशन जो आपने देखी, आपने सुनी है, समझी है, वो सभी तक पहुंच सकें, त तो इसको basically बुला जाता है, माइक, यह माइक होता है, इसको हम लगाते हैं, CCTV के साथ, ताकि वहाँ पे अगर कुछ हमें recording करनी है, तो वो हमाया recording का purpose solve हो सकें, दो टाइप के माइक होते हैं, एक माइक होता है, राउंड टाइप का होता है, वो मतलब गोल टाइप का होगा, बड़ा होता है, वो दिखाई देता है, और यह जो माइक होता है, यह दिखाई नहीं देता, इसको टेप से हम वायर में चिपका सकते हैं, यह जिसे पता ही लगता है कि माइक लगा है कि नहीं लगा है, हाँ, लेकिन अगर कोई expert होता है, जिसको पता होता है कि इस टाइप क जापर हमारा CCTV लगा है, इसको महाँ पर लगाए जाता है, इसमें तीन तारे होती है, जो red वाली होती है, इसको बोलते है positive, जो black वाला होता है, इसको बोलते है negative, और ये होता है audio के लिए, ये जो camera, जो 3 plus 1 wire होती है, उसके साथ ही attach हो जाता है, जो camera के साथ attach होगा, exactly उसके जाएगा negative, negative के साथ, positive, positive के साथ, और white वाला, white वाले के साथ, इसको हम आपर attach कर देंगे, फिर एक दूसरा, जो DVR होता है, आपके पास question आएगा, कि इसको हम attach कर देंगे, तो क्या है, जो BNC connector होता है, DVR के पास क्या होती से, ये audio, जो होगा, ये catch करेगा, और record कर लेगा, नहीं friends, उसके लिए जैसे BNC connector होता है, वैसे audio connector होता है, वो audio connector होता है, वो DVR के पास लगाना होगा, और वो DVR में attach कर देंगे, और DVR तक ये wire नहीं जादी, DVR जैसे 3 plus 1 wire में इसको attach करेंगे, जो 3 plus 1 wire की wiring का जो part, DVR में जाएगा, वही जो है, वहाँ पर audio connector के पिछे लग वीडियो फोटेजे साथ audio भी आएगा, अब रही बात इसकी range की, तो लोग बहुत चीज़े बोलते हैं कि ये 20 meter तक audio catch करेगा, 30 meter तक catch करेगा, कई लोग यतना भी बोल देते हैं कि 40 meter तक एकदम बढ़िया quality में catch करेगा, लेकिन आप इस mic से ज़्यादा उम्मीद ना रखे क्योंकि इसकी भी capacity होती है, अगर आपको जादा clarity चाहिए तो दूसर type का mic लगाएं जो कि दिखाई देता है, और अगर आपको इस type का mic लगाना है तो इसकी मान के चलिए 20 से 30 meter तक के बीच में ये आपको audio quality दे देगा, ठीक ठाक सा, अब ये market में उपलब्ध होते हैं कोई कोई 50 रुबे का भी बेचता है, कोई 100 रपै का भी बेचता है, कोई 700 रुबे का भी बेचता है, कोई 80 रुपीस का बेचता है, तो ये आप जिस shop से खरीद रहे हैं, उसे आप बात करें कि बढ़िया quality कासा होगा, और कोनसा आपको लगाना चाहिए, आपकी कितनी range है, आप आपनी वीडियो फूटेज में इस माइक के बारे में बताया, यह माइक जो होता है यह हीडन टाइप का माइक होता है, इसको केमरे में लगाया जाता है, और इसके जो वायर से negative positive ओर ओर ठीन हो हैं, इसको आपा टैच केया जाता है, इसकी रेंज तकरीवन तकरीवन 20 से 25 मिट तक होती है यह ठीक ठाक सी audio quality आपको provide कर देगा तो friends यह मैं अपना vlog अतम करूँ आप मेरी आप से request है कि please अगर आपको यह video अच्छी लगी हो तो इसको like करें subscribe करें share करें friend circle में अपने known में अपने relatives में ताकि यह information सभी तक पहुचाएं जा सके thanks friends